जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के लिए जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने घोषणा पत्र में जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 की बहाली का वादा किया है। नेशनल कॉन्फ्रेंस की इस घोषणा पत्र के बाद देश और जम्मू कश्मीर में सियासत जो है वो गर्मा चुकी है। नेशनल कॉन्फ्रेंस और Congress के बीच गठबंधन के बाद भाजपा लगातार Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर हमलावर है। भाजपा के वरिष्ठ नेता और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर में अपनी तीन जनसभाओं में Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस और अन्य दूसरी पार्टियों पर जमकर निशाना साधा है। उन्होंने धारा 370 हटने के बाद जम्मू कश्मीर में हुए विकास और केंद्र सरकार की योजनाओं का यहां के लोगों को मिले लाभ गिनाए और Congress नेशनल कॉन्फ्रेंस पर जमकर निशाना साधा। अमित शाह ने क्या कुछ कहा? Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस गठबंधन में आतंकवादी पोषित, जम्मू कश्मीर फिर से धारा 370 वापस लाना चाहती है। जम्मू कश्मीर में फिर से दो झंडे लाना चाहती है। Congress और नेशनल कॉन्फ्रेंस फिर से दो संविधान लाना चाहती है। Congress ने अब्दुल्ला परिवार को कहा था देशद्रोही, नेका को ठहराया था आतंकवाद के लिए जिम्मेदार। वर्षों तक उमर अब्दुल्ला के दादा को रखा गया था जेल में। सत्ता के लिए राहुल और उमर अब्दुल्ला कर रहे हैं इलू इलू। दोनों पार्टियां एलओसी ट्रेड शुरू करना चाहती हैं। एलओसी ट्रेड से जम्मू कश्मीर में आतंकवाद पनपता हुआ नजर आएगा। अमित शाह ने यह भी कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस और Congress पार्टी, आपको बता दें कि आतंकी घटनाओं में, पत्थरबाजी की घटनाओं में शामिल लोगों को छुड़ाना चाहती है। उन्होंने ये भी कहा कि वे उन्हें नौकरियां देना चाहती हैं, लेकिन मोदी सरकार में नौकरी उन्हें मिलेगी जिनके हाथ में लैपटॉप होगा, जिनके हाथ में बंदूक होगी, उन्हें जेल में जाना पड़ेगा। एक और नेशनल कॉन्फ्रेंस और Congress आतंक से लेस जम्मू कश्मीर बनाना चाहते हैं, तो दूसरी ओर पीएम मोदी विकसित जम्मू कश्मीर बनाना चाहते हैं। धारा 370 के बाद यहां की महिलाओं को जो आरक्षण मिला है उसे नेशनल कॉन्फ्रेंस और Congress खत्म करना चाहते हैं। पीएम मोदी महिलाओं के साथ गुज्जर, पहाड़ी, दलित और ओबीसी को भी आरक्षण का अधिकार देना चाहते हैं। उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर के विकास का कत्ल किया है। यहाँ के युवाओं के भविष्य का, पहाड़ी, बकरवाल, गुज्जरों का आरक्षण छीनकर उनका कत्ल किया है।